देखे घटना अत्यंत दुखत और हिर्दय विदारक है अपराहन में तीन साड़े तीन वजे के अंदर इपूरा घटना करम घटित होता हुआ बताया जाता है जन्पध हात्रस के सिकंद्रा राओ के अंदर एक पूरा हाथसा घटित हुआ है वहाँ पर अस्थानिय आयज़कों ने एक भोले बाबा का कोई आयुजन अस्थानिय गाओं में उनके द्वारा सत्संग के आयुजन के माध्यम से किये जाते रहे हैं और अस्थानिय भक्तकण उस कारिक्रम में भाग लेते हैं उस समय जब मन्चिय कारिक्रम संपन्न हो चुका होता है तो बताते हैं कि जब सत्संग के प्रवचन करता वहां से मन्च से उतर रहे थे तो उनकी तरफ अचानक भक्तों की भीड उन्हें चूने के लिए उधर जा रही थी और सिवादारों के दोरा रोकने पर यहाथसा वहां पर घटित हुआ इस पूरे मामले की जाच के लिए हम लोगों ने एडिस्नल डी जी आगरा के अध्यक्सता में मंडला युक्तों अलीगड को सामिल करते वे एक टीम बना करके उन्हें अविलंब रिपोर्ट उपलब्द कराने के लिए कहा है गटना को देखते वे प्रदेश के मुख्य सचिव और डी जी पी वहीं पर कैम्प कर रहे हैं प्रदेश सरकार की तीन मंत्री चौधरी लक्षिमी नार्यण जी से संदीप सिंग जी से असीम अरुण जी तीनों लोग वहाँ पर गटना स्तल पर ही कैम्प करके गायलों को उपचार आधी की बिवस्था में लगे हुए हैं आधने प्रधान मंत्री जी ने भी और आधने ग्रह मंत्री जी ने भी इस घटना पर अपना गहरा दुख ब्यक्त करते वे सोक संतप्त परिजनों की परती अपनी संबेदना ब्यक्त की है और भारत सरकार ने भी और राज्य सरकार ने भी मिर्तक के परिजन को 2-2 लाक रुपे की और गंभी रुप से गायल परिवारों की नागरिकों की इवली भी पचास पिजाज रुपे की साहिता की गोशना की है राज्य सरकार इस पूरे घटना की तह में जाएगा यह हादसा है या साजिस यह भी हम इसकी तह में जाकरके इसको देखेंगे इस प्रकार की घटना पर पीडितों की प्रती संबेदना ब्यक्त करने की वज़ाए राजनीती करना यत्यन तो दुरभाग्यपूर्ण है और निंदनी अभी देखे ये समय पीड़ितों की घाओं पर मलहम लगाने का है पीड़ितों की प्रति संबेदना का है सरकार इस मामले में पहले से संबेदन सील है और सरकार इस मामले की तह में जाकर के साजी स्कृतनाओं को भी और इस घाटना की जिम्मेदार जो है उनको भी उचित सजा देगी